इस वीडियो में हम लर्न करेंगे कि Like Fractions को कंपेयर कैसे करते हैं। मीनिंग दो Like Fractions दे रखे हैं, कैसे पता चलेगा कि उन दो में कौन सा ग्रेटर वन है, बड़ा फ्रैक्शन कौन सा है। तो हम दो फ्रैक्शंस लेते हैं, एक फ्रैक्शन है थ्री एट्स और दूसरा फ्रैक्शन है फाइव एट्स, और हमें ये डिसाइड करना है कि इन दो फ्रैक्शंस में से ग्रेटर कौन है, बड़ा फ्रैक्शन कौन है। तो सबसे पहले ये जो दोनों फ्रैक्शंस हैं इनके जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर क्या है, एट है, सेम डिनोमिनेटर है, इसलिए ये कैसे फ्रैक्शंस हैं, Like Fractions, Like Fractions. अब डिनोमिनेटर एट है, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब है कि दोनों फ्रैक्शंस के लिए जो होल है उसको कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एट इक्वल पार्ट्स में। तो सपोज हमारा जो fraction strip है, ये हमारी fraction strip है, इसको हमें कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, एट इक्वल पार्ट्स में। तो, तो अभी अगर हम थ्री एट्स फ्रैक्शन को देखें तो थ्री एट्स फ्रैक्शन का मतलब है ये जो fraction strip है, रेक्टेंगुलर स्ट्रिप है, इसमें से कितने पार्ट सेलेक्ट किए गए, थ्री पार्ट्स। तो ये जो शेडेड रीजन है ये कौन से फ्रैक्शन को डिनोट कर रहा है, थ्री एट्स फ्रैक्शन को। अगेन जो फाइव एट्स फ्रैक्शन है तो उसका भी जो रेक्टेंगुलर, जो रेक्टेंगुलर स्ट्रिप है उसमें भी कितने इक्वल पार्ट्स होंगे, एट इक्वल पार्ट्स। तो सेम रेक्टेंगुलर स्ट्रिप ले रहे हैं हम, जिसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एट इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। अब इसमें कितने कितने पार्ट्स सेलेक्ट किए गए हैं, फाइव पार्ट्स सेलेक्ट किए गए हैं। तो फाइव पार्ट्स को हम शेड कर रहे हैं, फाइव पार्ट्स को हम शेड कर रहे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। तो जो ये शेडेड रीजन है ये कौन सा फ्रैक्शन इसको डिनोट कर रहा है, फाइव एट्स। तो अगर हम इन दोनों डायग्राम्स को देखें तो हम देखेंगे कि जिस, जो जिस शेडेड रीजन को फाइव एट्स फ्रैक्शन डिनोट कर रहा है वो पोर्शन जो है ग्रेटर है किसके मुकाबले, वो पोर्शन जो जिसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री एट्स रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इसका मतलब जो है, जो ये फाइव एट्स फ्रैक्शन है वो ग्रेटर देन है किससे, थ्री एट से। ग्रेटर देन का साइन कैसे होता है, सो ग्रेटर वैल्यू की तरफ दो डॉट, स्मॉलर वैल्यू की तरफ एक डॉट, और ये हमने इन डॉट्स को ऐसे जोड़ा। तो इसका मतलब फाइव एट फ्रैक्शन बड़ा है थ्री एट्स फ्रैक्शन से।
पर इस डायग्राम की मदद से एक सिंपल सा रूल आ गया है। वो रूल ये है कि बिना रेक्टेंगुलर स्ट्रिप बनाए हुए, बिना डायग्राम्स बनाए हुए हम देख सकते हैं कि वो फ्रैक्शन जिसका न्यूमिरेटर जो है ग्रेटर होता है, जैसे यहाँ पे number five is greater than three, तो जिसका न्यूमिरेटर ग्रेटर होता है वही फ्रैक्शन जो है कैसा फ्रैक्शन होता है, ग्रेटर फ्रैक्शन होता है, वो बड़ा फ्रैक्शन होता है। तो यहाँ से हमारे पास Like Fractions को कंपेयर करने के लिए एक रूल आ गया, और ये रूल क्या कहता है, सो Like Fractions में वो फ्रैक्शन जिसका न्यूमिरेटर ग्रेटर होता है, बड़ा होता है, वही फ्रैक्शन जो है क्या होता है, ग्रेटर फ्रैक्शन होता है, बड़ा फ्रैक्शन होता है। तो अगर हम एक एग्जांपल लें, which is the larger fraction, thirteen twenty fourth और इलेवन ट्वेंटी फोर्थ। फर्स्ट थिंग जो हमने नोटिस की वो ये नोटिस की कि ये दोनों जो फ्रैक्शंस हैं उनके जो डिनोमिनेटर्स क्या हैं सेम है। इसका मतलब ये कैसे फ्रैक्शंस हैं, Like Fractions. और हम कौन सा Like Fractions में क्या रूल है कि वो फ्रैक्शन जिसका न्यूमिरेटर जो है ग्रेटर होता है वो फ्रैक्शन दूसरे फ्रैक्शन से क्या होता है, ग्रेटर होता है। तो हम जानते हैं जो थर्टीन नंबर है वो इलेवन से क्या होता है, ग्रेटर होता है। हम जानते हैं थर्टीन जो नंबर है वो ग्रेटर होता है इलेवन से न्यूमिरेटर। सो क्योंकि थर्टीन जो है इस वाले फ्रैक्शन का न्यूमिरेटर है, सो इसलिए जो थर्टीन ट्वेंटी फोर्थ जो फ्रैक्शन है वो ग्रेटर होगा किससे, इलेवन ट्वेंटी फोर्थ फ्रैक्शन से।